नमस्कार फ्रेंड्स, आज मैं आपको मकर राशि वालों के लिए लगभग जो 30 दिनों का ग्रह का जो गोचर होने वाला है, जो ग्रह आपके लिए बहुत शुभ और बहुत योगकारिक होते हैं, उस ग्रह का गोचर होने वाला है। और गोचर भी ऐसा होने वाला है कि आपस में संबंध बनने वाले हैं। तो बहुत शुभ आपके लिए 30 दिन का समय रहने वाला है और ये समय आपका शुरू होने वाला है 2 अक्टूबर से 3 नवंबर के बीच में। पहले तो मैं मकर राशि वालों को ये जानकारी दे दूं कि जैसे मैं वीडियोस के कमेंट्स में पढ़ रहा था, कमेंट सेक्शन में, कि बहुत नेगेटिविटी मकर राशि वालों ने उसमें लिखा है कि उनका जीवन जो है वो समाज की सेवा के लिए या संघर्ष में होता है या पूर्व जन्मों के कृत्य भोगने को यहाँ आते हैं या उनका जीवन जो है बहुत कष्ट में होता है। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि मकर लगन जो है उसमें सिर्फ दो ग्रह होते हैं जो आपको सबसे अच्छे परिणाम देते हैं। बाकी ग्रहों की स्थिति जो है वो आपके लिए कोई ज़्यादा अच्छी विशेष स्थितियां नहीं आती, इसीलिए दशांतर दशाएं थोड़ा बहुत आपको दिक्कत देती हैं। और जो दो ग्रह आपके लिए बहुत ज़बरदस्त योग कारक होते हैं वो है शनि महाराज और शुक्रदेव। और शुक्र को भार्गव सुता कहा, भार्गव कहा जाता है और भृगु सुता कहा जाता है। और भृगु का संबंध आप जानते हैं कि भगवान विष्णु के छाती पर उन्होंने लात मारी थी, तो कहीं ना कहीं एक कर्ज जो है वो शुक्र के साथ जुड़ा हुआ है। तो भार्गव आपके लिए जो बहुत योग कारक होते हैं। और शनि महाराज, शनि महाराज को अगर हम जो ज्योतिष के ग्रंथ है उसमें समझें तो वहाँ उसके लिए वर्णन लिखा गया है। शनि महाराज को मंद कहा गया है। मंद मीन्स स्लो, धीरे धीरे चलने वाला या धीरे धीरे गति करने वाला। और आप एक चीज़ देखिए, आप अपनी अगर इसको ब्लैंक चार्ट से प्रेडिक्शंस को समझने की कोशिश करें मकर राशि वाले, तो आप मुझे बताइए कि जो लगन के स्वामी शनि होते हैं वो उच्च के कहाँ होते हैं? जी हाँ, वो उच्च के होते हैं तुला राशि में। और तुला राशि कहाँ आती है आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से? दशम स्थान में। दशम स्थान क्या होता है? हमारे कार्य क्षेत्र, व्यवसाय, कर्म क्षेत्र। तो दशम स्थान में जाकर के शनि जो है वो उच्च के होते हैं। और शनि जैसे हमने पहले ही कहा कि मंद है, धीरे धीरे चलने वाले हैं, छाया पुत्र हैं, अर्क पुत्र हैं, सूर्य के पुत्र हैं। तो यहाँ पर धीरे धीरे चलना, इसलिए आपके प्रोफेशन में या आपकी उस चीज़ में धीरे धीरे ही ग्रोथ होती है, धीरे धीरे ही गति पकड़ते हैं। तो मंद शब्द इसीलिए आपको कहा, आपके इस जन्म लगन के हिसाब से इसको कहा गया है, क्योंकि आपका भाग्य बहुत धीरे धीरे उदय होने वाला है। और लगन के जो आपकी मेष, माफ़ कीजिएगा, मकर राशि है, उसके ऊपर जो ग्रहों की स्थिति है या ब्लैंक चार्ट से क्या प्रेडिक्शंस कर सकते हैं, उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि क्यों आपके लिए जैसे ही आप शनि को खड़ा कर देंगे अपने घर में, क्यों आपके लिए समस्याएं, विघ्न, बाधाएं, कष्ट कलेश शुरू हो जाएंगे। उस पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा।
और क्यों आपके लिए जो कर्म क्षेत्र में आपको धीरे धीरे गति में आगे बढ़ना पड़ता है, तो ये अलग वीडियो का विषय रहेगा। उसमें मैं बहुत सारी चीज़ें आपके पूरी राशि के हिसाब से समझाने की कोशिश करूंगा कि कौन सी चीज़ आपको करनी चाहिए और किस प्रकार से वो आपको रिजल्ट्स आए। परंतु आज का जो विषय है वो है भार्गव सुता या भार्गव जिसको शुक्र कहा जाता है और मंद शनि, ये दोनों ही जब आपकी जन्म कुंडली के सबसे योग कारक ग्रह होते हैं। और जैसे मैंने पहले भी वीडियो में कहा है कि आप देखिए आपकी जन्म कुंडली में अगर शनि और शुक्र का कहीं ना कहीं संबंध बन रहा है, दृष्टि संबंध स्थान साथ बैठे हुए हैं या उनके डिस्पोजिटर आपस में एक दूसरे पर दृष्टि डालने, तो बहुत योग कारक होता है। और एक चीज़ और यहाँ पर विशेष देखनी पड़ेगी, ग्रंथों में कहा गया है कि अगर शनि की महादशा में शुक्र का अंतर चल रहा हो या, या शुक्र की महादशा में शनि का अंतर चल रहा हो, तो विशेष तौर पर शनि के परिणाम और शुक्र के परिणाम आते हैं। बाकी ग्रहों के साथ इसकी दशांतर दशा में इतने अच्छे परिणाम नहीं आते, परंतु शुक्र की महादशा में शनि और शनि की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा में शुभ परिणाम आते हैं। तो गोचरवश कुछ यही परिस्थिति इस समय बनने वाली है। 2 अक्टूबर के बाद जैसे ही शनि महाराज, माफ कीजिएगा, जैसे ही आपके शुक्र महाराज सिंह राशि में आ जाएंगे और वो आपके अष्टम स्थान में, और वहां से वो जो अपनी दृष्टि जो है वो शनि पर डालेंगे। शनि आपके द्वितीय भाव में है और द्वितीय भाव से शनि अपनी दृष्टि जो है वो अष्टम स्थान में डालेंगे, तो शनि का और शुक्र का यहाँ पर संबंध बनने वाला है। 30 दिन इसलिए मकर राशि वालों के लिए बहुत जबरदस्त राजयोग कारक रहने वाले हैं। सब तरह की सुख सुविधाएं, सब तरह की जो आप चाह रहे हैं कि जो कामों में आपके गति प्राप्त हो, जो विघ्न बाधाएं कष्ट हैं, जिस प्रकार से आप का रहता है, तो शनि एक लगन का स्वामी है, तो व्यक्ति थोड़ा सा पैसिमिस्ट होता है, निराशावादी होता है। द्वितीय स्थान वाणी के स्थान का स्वामी भी शनि है, तो व्यक्ति जो है बोलता भी नेगेटिव है, तो इस तरह की स्थितियां बनी रहती हैं। वहीं अगर आप किसी मिथुन लगन वाले या मिथुन राशि वाले से बात कीजिए, कठिनाइयां पर जो है दिक्कतें तो उन राशि वालों को भी है, परंतु वो उस तरह से उसका व्याख्यान नहीं करते, वो हंसी मजाक में डबल मीनिंग में उसको निकाल देते हैं। तो मकर राशि वाले जो है वो विशेष तौर पर ध्यान रखें कि अपनी वाणी से ज़्यादा रोना नहीं है, अपना दुखड़ा किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए आपको, क्योंकि ऐसा करने पर जो है आपको शनि के और दुष्परिणाम प्राप्त होते हैं। परंतु वर्तमान में स्थितियां बहुत उत्तम है, मैं ऐसा कह सकता हूं। शनि का और शुक्र का जो ये दृष्टि संबंध बन रहा है 30 दिन के लिए आपको बहुत उत्तम राजयोग की प्राप्ति कराएगा, क्योंकि लगन का स्वामी शनि है और आपके केंद्र और त्रिकोण स्थान का स्वामी पंचम और दशम स्थान का कर्म क्षेत्र का स्वामी शुक्र है। तो शनि का शुक्र के साथ संबंध हो रहा है, ये एक बहुत जबरदस्त राजयोग की कैटेगरी आपके लिए बन रही है। कार्य व्यवसाय के लिए, काम धंधे के लिए बहुत जबरदस्त है। जो काम आपके रुके हुए हैं, जिस जिन प्रोफेशंस को लेकर के आप दिक्कतों में, चिंताओं में चल रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही है, नौकरी है तो वहाँ परेशानी है, पैसे नहीं बढ़ रहे हैं, कार्य की दिक्कतें चल रही हैं, संतान की पक्ष से कोई दिक्कतें आपको चल रही हैं, लॉटरी, शेयर मार्केट, इस तरह का जो आप काम करते हैं उसमें परेशानियाँ चल रही हैं, बॉस के साथ नहीं बन रही है। तो ये तीस दिन लगभग मैं कह सकता हूँ आपको बहुत शुभ परिणाम लेकर के आएंगे। इन सभी चीज़ों से आपको जो है वो छुटकारा मिलेगा, या कह सकता हूँ निजात इस समय आपको प्राप्त होती हुई नजर आएगी। तो शनि और शुक्र का यह दृष्टि संबंध आपको बहुत लाभ देकर के जाएगा। प्रेम प्यार के लिए, प्रेम संबंधों में ये आपको जो है वो सफलता यहाँ दिलाता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा शनि जो होता है, शुक्र महाराज जो होते हैं, भोग विलास के कारक होते हैं। तो लग्जरी कंफर्ट से जो लोग जुड़े हैं, जो उसका व्यवसाय करते हैं, रेडीमेड्स का काम करते हैं, सौंदर्य प्रसाधन है, कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज़ हैं, कार फैक्ट्रीज हैं, शोरूम्स वाले हैं, उनको लाभ की स्थिति इन तीन तीस दिनों में प्राप्त होती हुई नजर आएगी। पंचम भाव का स्वामी होता है शुक्र, और पंचम भाव जो होता है वो कला का होता है। हमारी वहाँ से इंटेलिजेंस को देखा जाता है, बुद्धि क्षमता को जो देखा जाता है, पूर्व पुण्य वहाँ से देखे जाते हैं। और पंचम भाव जो होता है वो साथ ही साथ जो है हमारी संतान के बारे में बताता है। तो इन सभी पक्षों से जो है वो आपको बहुत शुभ समाचार यहाँ प्राप्त होंगे। लगन का स्वामी शनि जब दृष्टि संबंध बनाता है केंद्र त्रिकोण भाव के स्वामी के साथ, तो अपने शुभ परिणाम देने शुरू कर देता है। तो मान सम्मान में वृद्धि होती है, राजनीतिक क्षेत्र से जो लोग जुड़े होते हैं उनको लाभ होता है, और जो घर में फीमेल्स, जो हाउस हाउस वाइफ हैं उनके लिए भी बहुत शुभ है। घर परिवार में सुख शांति समृद्धि घर में आती है, धन का आगमन होता है, स्थायी पैसा यहाँ पर आता है। तो इस तरह की परिस्थितियाँ लगभग आपको 30 दिन में शुक्र और शनि के जो ये दृष्टि संबंध है इस वजह से बनने वाली है। तो ये एक तरह से आपके लिए राजयोग है, ये राजयोग गोचरवश बन रहा है। अब आपको अपनी जन्म कुंडली में भी ये स्थितियां देखनी है। अगर आपकी जन्म कुंडली में किसी तरह से ये संबंध बन रहा है या कहीं आसपास इस तरह की कोई परिस्थिति है, तो ये जो गोचर है आपको बहुत शुभ परिणाम देकर जाएगा। तो मकर राशि वालों के लिए ये जो 30 दिन है, 2 अक्टूबर से लेकर के 3 नवंबर के, आपको बहुत ज़बरदस्त लाभ देकर के जाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.